प्यारे बच्चों, आज हम कक्षा सात की विज्ञान की वर्कशीट नंबर चौबीस करेंगे बच्चों। आज का टॉपिक है बच्चों, घास खाने वाले जंतुओं में पाचन। कोमल जो कक्षा सात की एक विद्यार्थी है, एक दिन नज़दीक के पशुशाला में शैक्षणिक भ्रमण पर गई। वहाँ उसने देखा कि गाय तथा भैंस आराम करते हुए भी अपना मुँह चलाए जुगाली किए जा रहे थे। उसने बहुत आश्चर्य, उसे बहुत आश्चर्य हुआ और फिर उसने कक्षा में अपनी शिक्षिका से इसके बारे में पूछा। तो बच्चों ये चित्र देख सकते हैं, भैंस, इसका पेट देखिए और इसमें एक रुमेन नामक हिस्सा है, ये देखिए, इसको प्रथम आमाशय अथवा पहला पेट कहा जाता है बच्चों। घास खाने वाले जंतु जैसे गाय तथा भैंस घास अथवा भोजन को जल्दी जल्दी निगल कर आमाशय के एक अलग भाग में भंडारित कर लेते हैं। यह भाग रुमेन अथवा प्रथम आमाशय अथवा पहला पेट कहा जाता है। यहाँ पर भोजन का आंशिक पाचन होता है जिसे जुगाल अथवा कड़ कहते हैं, परंतु बाद में जंतु इसको छोटे पिंडकों के रूप में पुनः मुख में लेता है जिसे वह चबाता रहता है। जल्दी जल्दी खा करके ये भैंस भोजन को रुमेन में भंडारित कर लेती है और बाद में थोड़ा थोड़ा भोजन मुंह के अंदर लेकर आती है और उसको जुगाली करके खाती रहती है और खा करके वापस फिर से पेट के अंदर ले जाती है। आंशिक रूप से पचे हुए जुगाल अथवा कड़ को रुमेन से मुंह में भेज भेजकर चबाने को जुगाली करना अथवा रोमंथन कहते हैं और ऐसे जंतु रूमिनेंट्स अथवा रोमंथी कहलाते हैं। घास में सेलुलोज की प्रचुर मात्रा होती है बच्चों, जो एक प्रकार का कार्बोहाइड्रेट होता है सेलुलोज। रूमिनेंट्स में एक क्षुद्रांतर होती है, छोटी आंत बच्चों। रूमिनेंट्स घास खाने वाले जंतुओं को कहा जाता है। रूमिनेंट्स में एक क्षुद्रांतर अथवा छोटी आंत एवं वृद्धांतर अथवा बड़ी आंत के बीच एक थैलीनुमा बड़ी संरचना होती है जिसे अंधनाल कहते हैं।
भोजन के सेलुलोज का पाचन वहाँ यहाँ पर कुछ जीवाणुओं द्वारा किया जाता है, जो मनुष्य के आहार नाल में अनुपस्थित होते हैं। ऐसे बैक्टीरिया अथवा जीवाणु मनुष्य के आहार नाल में अनुपस्थित होते हैं, क्योंकि वो सेलुलोज को नहीं पचा सकते, हमारे पेट में नहीं होते, जिस वजह से सेलुलोज नहीं पचता। नहीं तो अगर सेलुलोज हमारा पेट पचा लेता तो हम घास भी खा जाते, अन्य पत्तेदार सब्जियों को भी कच्चा चबा जाते। और इसी वजह से जो जीव जंतु हैं वो आसानी से घास फूस को पचा लेते हैं, क्योंकि उनमें सेलुलोज पचाने की शक्ति होती है। अब मैं समझ गया कि मनुष्य मवेशियों की तरह सेलुलोज को क्यों नहीं पचा सकता। प्रश्न देखिए बच्चों, इस वर्कशीट से संबंधित, रुमेन किसे कहते हैं? रुमेन का आंसर देखेंगे। रुमेन प्रथम आमाशय को कहते हैं। गाय भैंस और घास को जल्दी जल्दी निकलकर आमाशय के अलग भाग में भंडारित कर लेते हैं। यह भाग रुमेन कहलाता है अथवा प्रथम आमाशय कहलाता है। तो घास खाने वाले जंतु यहाँ से लेकर के आप इसको क्वेश्चन नंबर वन का आंसर लिख देंगे। क्वेश्चन नंबर दो देखिए बच्चों, रूमिनेंट्स के तीन उदाहरण लिखिए। तीन उदाहरण आप लिख सकते हैं, गाय, भैंस, बकरी, सांड, ऊंट। आप कई उदाहरण इसमें लिख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन देखेंगे, मनुष्य सेलुलोज का पाचन क्यों नहीं कर सकता? तो इसमें देखिए बच्चों, इसमें आप लिखेंगे रूमिनेंट्स। रूमिनेंट्स के अंदर एक थैलीनुमा संरचना पाई जाती है। भोजन के सेलुलोज का पाचन यहाँ से लेकर के आप यहाँ तक का आंसर इसमें लिख देंगे। क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, घास में सेलुलोज की प्रचुर मात्रा होती है जो एक प्रकार का कार्बोहाइड्रेट है। जंतु जो जुगाली करते हैं रूमिनेंट्स कहलाते हैं। तो बच्चों यहाँ से आप भर देंगे, पहले खाली स्थान में सेलुलोज, दूसरे में कार्बोहाइड्रेट और तीसरे खाली स्थान में रूमिनेंट।